हफ्तों तक बिगड़ते स्वास्थ्य से जूझने के बाद ग्रह के सबसे महान फुटबॉलर ने बयासी साल की उम्र में साओ पाउलो अस्पताल में अंतिम सांस ली। ट्विटर ने प्रतिक्रिया दी और इस चौंकाने वाली घटना के बारे में ट्वीट किया। Pele की मौत इक्यावन साल बाद हुई जब उन्होंने आखिरी बार ब्राजील के लिए गेंद को किक मारी थी। न्यूयॉर्क के जायंट स्टेडियम में उनके आखिरी क्लब गेम को लगभग पांच दशक हो चुके हैं। विदाई समारोह में पचहत्तर हजार छह सौ छियालीस लोगों ने भाग लिया, जिसमें Robert Redford, Mick Jagger, Henry Kissinger और मुहम्मद अली शामिल थे। फिर भी, अली की तरह, वो बीसवीं सदी का खिलाड़ी है, जिसने हमारे दिमाग में जगह बना ली है। 2022 विश्व कप के दौरान ब्राजील के पूर्व कोच टिटे ने कहा कि उनसे मिलने का मौका मिलने से उनके दिल की धड़कन तेज हो गई थी। टिटे के सहायक, ब्राजील के प्रशंसकों और उनकी टीम ने कहा कि आपका धर्म चाहे जो भी हो, उन्हें अच्छे संदेश भेजें। Pele के पास ब्राजील में उनके नाम पर एक स्टेडियम है और महामारी के संकट के बीच 2021 में उनके नाम पर रियो के माराकाना का नाम बदलने का प्रस्ताव था। फुटबॉल के दिग्गज का अंतिम संस्कार कार गृहनगर सैंटोस में होगा।